केंद्रीय राज्य मंत्री Meenkshi Lekhi जी हमारे साथ हैं। मैम, वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा दुर्गा पूजा को जो मिला है, अब क्या बदलाव देखती है?
मैं तो दुर्गा पूजा को जो विश्व धरोहर का मान्यता मिली है, मैं इससे बहुत प्रसन्न हूँ। और ख़ास तौर पे इस टीम में हम सबने मिलकर काम किया और प्रधानमंत्री जी के आदेश अनुसार ये कार्य हुआ, क्योंकि जब कोई भी लिस्ट बनकर यूनेस्को के कन्वेंशन के मुताबिक इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज में जाती है तो उसमें कई लोगों का रोल होता है। तो पहला तो जो आपको समझना होगा कि नोडल बॉडी जो है इसके लिए वो नोडल बॉडी शिक्षा मंत्रालय है, क्योंकि शिक्षा से ही आप संस्कृति का प्रचार प्रसार कर सकते हैं, इसलिए शिक्षा मंत्रालय इसकी नोडल बॉडी है। लेकिन जो डॉजियर आदि बनाने का काम होता है वो संस्कृति मंत्रालय को दिया जाता है और संस्कृति मंत्रालय की भी संगीत नाटक एकेडमी इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज को दे, देखती है और उसकी वो कंसल्टेंट अपॉइंट करके जैसे भी उस डॉजियर को बना के भेजती है। और उसके बाद जब ये सब चीज़ तैयार हो जाती है तो विदेश मंत्रालय इसका प्रचार प्रसार करके अपने पक्ष में वोट लाने का काम जो है वो विदेश मंत्रालय का होता है। तो इसमें प्रधानमंत्री जी जैसे कहते कि हर विषय के ऊपर उसका काम इसका काम ऐसे नहीं होता, होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच होती है। सरकार के हर विभाग को अपने अपने हिस्से का काम करके एकजुट होकर काम करके नतीजा लाना चाहिए। और ये इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज में जो विश्व धरोहर का तगमा इसको मिला है दुर्गा पूजा को, ये हम सबके लिए प्रसन्नता का विषय है। और साथ ही होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच का एक उदाहरण है कि सारी सरकार मिलकर जब अच्छे से काम करती है तो नतीजे आपके बेहतर होते हैं। आ, आ, मैं यही कहना चाहूँगी कि अब उत्सव का विषय है, अब दुर्गा पूजा आ रही है, पूरा देश एक होकर खुशी के साथ विश्व धरोहर दुर्गा पूजा को मनाए।
राजनीति इस पे शुरू हो गई है। बंगाल की मुख्यमंत्री कह रही हैं कि उनके प्रयासों की वजह से ये सब हुआ है।
आ, मेरे को बंगाल की मुख्यमंत्री जी से कम शिकायत है, उनके सलाहकारों से ज़्यादा है, क्योंकि उन्होंने वो शिक्षा ज्ञान प्राप्त नहीं किया और उनको गलत राय देते हैं। तो उनको ये पता होना चाहिए कि यूनेस्को का मेंबर देश होता है, प्रदेश नहीं होता। और देश की तरफ से जब विदेश नीति तय होती है तो उसमें पूरे देशवासी एक होकर काम करते हैं। गलत शिक्षा देना बंद कीजिए।
बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कैमरा पर्सन चंदन के साथ दिल्ली से हृदय यादव, न्यूज़ पॉइंट।